तो क्या हाल है आप सभी के? उम्मीद करते हैं सब बढ़िया ही होंगे, घर में सब अच्छे होंगे, काम वाम सब बढ़िया होगा, मौज काट रहे होंगे पूरी ज़िंदगी में अपनी। तो देखिए, जब भी कभी कोई बाहर जाता है, यानी कि विदेश, आउट ऑफ स्टेशन जो भी बोल लो, तो उनकी कुछ उम्मीदें होती हैं कि हम वहाँ पर जाकर कुछ अच्छा पढ़ाई करेंगे, उसके बाद हमारी जॉब लगेगी, या फिर किसी ने पढ़ाई कर रखी होगी तो बाहर जाता है ताकि वो थोड़ा बहुत पैसा कमा सके, क्योंकि अगर वो इंडिया में करेगा तो इंडिया में इतने पैसा नहीं मिलेगा, लेकिन अगर वो विदेश में करेगा तो वहाँ पर उसके ज़्यादा पैसा कमाने के चांसेस हो जाते हैं। तो इसी तरह से यहाँ पर ये लोग करते हैं। लेकिन अगर बात करूँ स्टडी वीज़ा की, तो स्टडी वीज़ा में बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन आती है, क्योंकि देखा जाए तो ये लगता है, वो लगता है, वहाँ पर रहने का परमिशन, फ़ीस लगती है, कॉलेज का जो एडमिशन ऑफर लेटर है वो सबमिट करता है, तो ये सब बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है स्टडी वीज़ा पर जाने के लिए। लेकिन अब यहाँ पर कुछ ऐसा मामला सामने आया है जिसमें कनाडा से 700 इंडियन स्टूडेंट वापस से डिपोर्ट किए जा रहे हैं इंडिया में, और वो भी फेक एडमिशन ऑफर लेटर के साथ। तो क्या है ये पूरा मामला और क्यों ये 700 इंडियंस जो है वो कनाडा की सरकार डिपोर्ट कर रही है, आज इसके बारे में पूरी डिटेल के साथ बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वीडियो को चाहे लाइक करो या वीडियो को डिसलाइक करो, लेकिन चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो बात करते हैं मामला क्या और हम इसके बारे में क्यों बात करें। तो देखिए, एक स्टूडेंट की ये चाहत होती है कि वो अच्छे से अच्छे कॉलेज या यूनिवर्सिटी में पढ़े और फिर अच्छी जॉब करके पैसा कमाए, ऐसा हर कोई चाहता है। और यहाँ पर इसके लिए वो अच्छे कॉलेज या यूनिवर्सिटी में एडमिशन पाने के लिए ट्राई मारते हैं, लेकिन जब काफ़ी कोशिश करने के बाद भी उनका एडमिशन नहीं हो पाता है तो विदेश जाने की कोशिश करते हैं। भारत से हर साल लाखों लोग विदेश में पढ़ने जाते हैं, जॉब करने भी जाते हैं। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि आप किसी देश में जाने की कोशिश करते हैं और उसके लिए आप डॉक्यूमेंट भी बनवाते हैं, तो वो अगर वो डॉक्यूमेंट ही फर्जी निकल जाए तो कैसा होगा। जी हाँ, कुछ ऐसा ही हुआ है यहाँ पर, और कुछ ऐसा ही हुआ है यहाँ पर कनाडा में, जहाँ पर 700 भारतीय स्टूडेंट जो कनाडा से हैं, इन्होंने कनाडा की स्टडी वीज़ा के लिए अप्लाई किया था और स्टडी वीज़ा के लिए कॉलेज के एडमिशन का ऑफर लेटर ज़रूर देना होता है, ताकि यहाँ पर ये पता चले कि हाँ भाई ये फला इस कॉलेज में या फिर फला यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले रहा है। इसका प्रूफ होता है कि भाई हाँ कि हमें जो है एडमिशन मिल रहा है और इसके लिए हमें वहाँ पर जाना है। तो यहाँ पर स्टडी वीज़ा इशू किया जाता है इसी के लिए। लेकिन अब इन 700 स्टूडेंट को ये पता चला है कि जो ऑफर लेटर स्टडी वीज़ा के लिए लगाए गए थे वो सारे के सारे फर्जी थे, और इसी चीज़ को देखते हुए यहाँ पर कनाडा की सरकार इन्हें डिपोर्ट करने वाली है इंडिया। लेकिन यहाँ पर इन स्टूडेंट का कहना है कि इनके साथ फ्रॉड हुआ है और अब ये डिपोर्टेशन के अगेंस्ट प्रोटेस्ट भी कर रहे हैं। आप देख सकते हैं कि मिंट का आर्टिकल है ये, Canada to deport 700 Indian student for producing fake admission document. यानी कि यहाँ पर कनाडा की सरकार है वो 700 इंडियन स्टूडेंट को वापस से इंडिया डिपोर्ट कर देगी, क्योंकि उन्होंने जो एडमिशन के जो डॉक्यूमेंट लगाए थे वो फेक थे, फर्जी थे। 16 मार्च का ये आर्टिकल है और इसी के साथ ही यहाँ पर आउटलुक का भी आर्टिकल है, 700 Indian student in Canada face deportation over fake admission document. तो यहाँ पर 700 जो इंडियन स्टूडेंट हैं वो डिपोर्टेशन हो सकते हैं इंडिया, क्योंकि उन्होंने फेक एडमिशन डॉक्यूमेंट लगाए थे।
और इस पूरे कांड के पीछे जालंधर के रहने वाले ब्रजेश मिश्रा का हाथ बताया जा रहा है, जो लोगों को कनाडा भेजने का एक एजेंट था। वो ऐसा काम करता था कि स्टडी वीज़ा के लिए कॉलेज का फर्जी ऑफर लेटर बनाता था और इससे लोगों को स्टडी वीज़ा मिल जाता था। और जब सारी चीज़ें ओके होती थी तो वो क्या करता था कि इन स्टूडेंट को किसी दूसरी यूनिवर्सिटी और कॉलेज में एडमिशन दिलवा देता था और वहाँ से जब ये लोग अपनी स्टडी पूरी करते थे तो उनको वहाँ पर नौकरी भी मिल जाती थी। लेकिन आपको तो पता ही है कि जो लोग विदेश में पढ़ने के लिए जाते हैं तो वहाँ के कल्चर और आज़ादी की मोह माया में आ जाते हैं और वहीं पर ही परमानेंट शिफ्ट होने की कोशिश करते हैं। और ऐसा ही इन इंडियन स्टूडेंट ने भी किया। इन्होंने कनाडा में परमानेंट शिफ्ट होने के लिए अप्लाई किया और जब इन्होंने अपनी स्टडी वीज़ा और बाकी सारे डॉक्यूमेंट सरकार को दिखाए तो तब पता चला कि ये डॉक्यूमेंट तो फर्जी डॉक्यूमेंट है। और इस बात की जानकारी खुद कैनेडियन बॉर्डर सिक्योरिटी एजेंसी यानी कि CBSA ने दी है, जो कनाडा में इमिग्रेशन के सारे काम देखती है। लेकिन सवाल ये आता है कि ये इसमें किसकी गलती है? तो देखिए, ये जो स्टूडेंट है वो सारे के सारे 2017 से लेकर 2019 तक कनाडा में गए थे, यानी कि कोविड की आउटब्रेक से पहले से ही ये लोग वहाँ पर थे कनाडा में। लेकिन 2021 से ही इन भारतीय स्टूडेंट को CBSA से समन मिल रहा था कि यहाँ पर आओ और जो भी चीज़ें फर्जी है उन सब के बारे में बताओ, क्योंकि कनाडा वालों को ये पता लग गया था कि भारत से स्टडी वीज़ा पर लगाए जाने के लिए जो एडमिशन का ऑफर लेटर है वो फर्जी है और इस तरह का कोई भी ऑफर लेटर किसी को भी इशू नहीं किया गया था। और ये सारे लोग एक ही चैनल के जरिए कनाडा आ रहे हैं और वो चैनल है ब्रजेश मिश्रा, जो जालंधर से EMSA education and migration service के नाम से एक कंसल्टेंसी चला रहे थे। और ये बंदा एक स्टूडेंट से 14 लाख से 16 लाख रुपए या फिर 20-20 लाख रुपए चार्ज करता था, यानी कि मोटा पैसा छाप रहा था। और ना जाने कितने लोगों को इस ब्रजेश मिश्रा ने बेवकूफ़ बनाया है। लेकिन सवाल ये आता है कि कनाडा की एम्बेसी जो भारत में है वो वीज़ा देने से पहले सारी चीज़ें देखती हैं कि जो बंदा कनाडा जाना चाहता है उसके डॉक्यूमेंट पूरे है या नहीं, कहीं ये फर्जी डॉक्यूमेंट तो नहीं है। ये सारी चीज़ें कनाडा की एम्बेसी देखती है स्टडी वीज़ा देने से पहले, और यूनिवर्सिटी का एडमिशन ऑफर लेटर भी इसमें आता है और कनाडा की एम्बेसी ये सारी चीज़ें देखती है। लेकिन पता नहीं क्या हुआ कि इसने ऐसा देखा ही नहीं। और ये सारी चीज़ें ब्रजेश मिश्रा जानता था कि कैसे किस स्टेज पर क्या-क्या होता है, और वो ये चीज़ भी जानता था कि अगर मैं किसी रिस्पेक्टेड यूनिवर्सिटी का ऑफर लेटर लगा दूँ तो वो चेकिंग में जाएगा ही नहीं, और कनाडा वाले भी सोचेंगे कि अरे ये तो काफ़ी बड़ी और काफ़ी बढ़िया यूनिवर्सिटी है तो इसमें एडमिशन मिल रहा है तो हम इसका कागज़ चेक नहीं करते हैं और इसे जाने देते हैं। लेकिन यहाँ पर कनाडा की एम्बेसी पर भी क्वेश्चन मार्क लग जाता है कि ये ऐसे कैसे कनाडा की एम्बेसी ने इन सब डॉक्यूमेंट को इग्नोर कर दिया। लेकिन सवाल ये आता है कि अब इन 700 लोगों को जो कनाडा से रिपोर्ट करने के लिए नोटिस दिया गया है तो वो अब क्या करेंगे, इनको कौन मदद कर रहा है? तो देखिए, अभी काफ़ी क्रिटिकल सिचुएशन चल रही है और ये 700 स्टूडेंट जो ना सिर्फ इंडिया डिपोर्ट किए जाएंगे बल्कि उन्हें नौकरी से भी निकाला जाएगा, क्योंकि जब इंडिया आ जाएंगे तो वो कनाडा में नौकरी थोड़ी ना कर पाएंगे। फिर फर्जी डॉक्यूमेंट के आधार पर कनाडा एंटर करने के लिए उन पर 5 साल का बैन भी लगाया जा सकता है, यानी कि वो अगले 5 सालों तक कनाडा एंटर नहीं कर सकते हैं। तो ऐसे में इन लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा परेशानी हो गई है और इन 700 इंडियन स्टूडेंट के सपोर्ट में कनाडा में भारतीयों की मदद करने वाला एक संगठन जिसका नाम है the Friends of Canada and India Foundation, वो आया है और जो भी इस संगठन से बन रहा है वो ये संगठन कर रहा है। और इसी संगठन ने 16 मार्च को कनाडा के minister of immigration, refugee and citizenship सीन फ्रेसर को एक लेटर लिखा था और कनाडा की सरकार से ये डिमांड की थी कि भाई इनका डिपोर्टेशन रोक दो और इन्हें यहीं रहने दो। लेकिन सरकार यहाँ पर कह रही है कि भाई हम नियम कानून के मुताबिक चलेंगे। लेकिन यहाँ पर यह सवाल आता है कि कॉलेज का क्या कहना है यहाँ पर, जिसके नाम पर ये जो ऑफर लेटर था वो इशू किया गया था। तो देखिए यहाँ पर ब्रजेश मिश्रा ने जो भी एडमिशन का ऑफर लेटर दिया है वो हम्बर यूथ कॉलेज का ऑफर लेटर दिया है, लेकिन ये सब तो फर्जी था। तो इसके बारे में हम्बर कॉलेज से मालूम किया गया, तो तब यहाँ पर हम्बर कॉलेज ने बोल दिया कि भाई हमारा कोई लेना देना नहीं है ब्रजेश मिश्रा के साथ, और हमने कभी ब्रजेश मिश्रा के साथ कोई काम भी नहीं किया, हमने तो देखा तक नहीं है। यानी यहाँ पर अगर कोई सबसे बड़ा ठग है तो वो है ब्रजेश मिश्रा, जो वीडियो बनाते वक्त तक पुलिस की पकड़ से बाहर है और अभी तक गिरफ्तार नहीं किया गया है। और अब देखते हैं आगे क्या होता है क्या नहीं, और क्या ये 700 भारतीय स्टूडेंट को कनाडा की सरकार डिपो करेगी या नहीं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। आई होप आपको सारी बातें समझ में आ गई होगी। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, वरना तो डिसलाइक कर देना, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, इससे हमें आगे कंटेंट बनाने का हौसला मिलता है।
आप मेरे Instagram पर भी जुड़ सकते हो। आप सिंपली जाइए Instagram में और सर्च कीजिए I_ImranSiddiqui और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा आप मुझे Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ पर भी सेम ही यूज़र नेम है I_ImranSiddiqui। तो दीजिए मुझे इजाज़त, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching, I really appreciate your precious time. God bless you all. Now signing off.